आज बनाएंगे बाज़ार से भी अच्छे यहाँ पर मूंगफली मसाला दाने जो एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं और बहुत ही कम खर्चे में बनकर तैयार हो जाते हैं। तो एक बार बना ले, तीन महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पर हमने दो कप मूंगफली के दाने लिए। आप जितना भी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप मेज़रमेंट कर ले। इसमें से आप देख ले कि कोई दाना ख़राब तो नहीं है। तो इसमें से जो टूटे हुए टुकड़े थे उनको भी निकाल दिए, इनको साइड में रखते हैं कि मसाला तैयार करते हैं। इसमें यहाँ पर सेंधा नमक ऐड कर देंगे, आधा चम्मच यहाँ पर चाट मसाला ऐड कर देंगे और थोड़ा सा यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर देंगे और आधा चम्मच ही यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड कर देंगे। इससे कलर अच्छा आता है, तीखी कम होती है। और सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस मसाले को आप पहले ही बनाकर तैयार कर लें। तो इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको साइड में रखते हैं। मसाला हमारा कंप्लीट है। अब यहाँ पर एक बाउल लेंगे। अब यहाँ पर एक कप हमें बेसन लेना है। दो कप मूंगफली के दाने लिए तो उसका आधा आपको बेसन लेना है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर लेंगे, कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड कर देंगे और यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। थोड़ा सा धनिया और जीरे का पाउडर ऐड कर देंगे, थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर ऐड करके सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें यहाँ पर आधा नींबू का रस ऐड कर देंगे। नींबू का रस ऐड करने के बाद यहाँ पर हमने आधा कप पानी लिया। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक बैटर बनाकर तैयार करना है। ज़्यादा पतला बैटर हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो पहले थोड़ा थोड़ा पानी ही ऐड करेंगे हम इसमें, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर थोड़ा पानी और ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अब बचा हुआ पानी जो है उसको भी सारे को अब ऐड कर देंगे हम। तो इस तरह से आप इसको मेजरमेंट से बनाएं। तो यहाँ पर टोटल हमें आधा कप पानी लगा है इसमें। तो इसमें यहाँ पर आगे पानी की और ज़रूरत लगेगी। एक चम्मच जितना पानी और हम इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर एक चम्मच पानी और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आधा कप और एक चम्मच पानी ऐड किया है हमने। तो दो कप मूंगफली के दाने, एक कप बेसन और आधा कप पानी और एक चम्मच पानी लेना है आपको। मसाले तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। बैटर हमें इसी तरीके का चाहिए। तो बैटर हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब जो दाने हैं उन दानों को हम इसमें ऐड कर देंगे। हमने ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। दानों को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे बेसन में और बहुत ही क्रिस्पी दाने बनकर तैयार होते हैं। आप एक बार इस तरीके से बनाएं। तो यहाँ पर दानों पे अच्छे से बेसन को कोट कर लेंगे यहाँ पर पहले। तो यहाँ पर ये भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो चलते हैं इनको फ्राई करते हैं। तो ऑयल भी हमारा यहाँ पर अच्छे से गर्म हो चुका है। इस तरह से हाथों की मदद से एक एक दाना हम इसमें ऑयल में गिराते रहेंगे। तो ध्यान रखिए कि ऑयल के छींटे ना लगे, क्योंकि ऑयल आपको स्टार्टिंग में गर्म करना है, फिर लो फ्लेम कर देनी है। तो इनको एक बैच को फ्राई होने में आपको यहाँ पर पाँच से छः मिनट लग जाएंगे। तो इस तरह से आप फ्राई करेंगे तो एकदम क्रिस्पी दाने बनकर तैयार होंगे। एक बैच में जितने भी दाने फ्राई होंगे उतने हम यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को आपको पूरे टाइम लो ही रखना है। एक बार तेल को आप अच्छे से गर्म कर लें, उसके बाद फ्लेम को आप लो करें ताकि जो दाना बनेगा वो एकदम क्रिस्पी दाना बनकर तैयार होगा।
तो बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं ये। तो इस तरह से मार्केट से महंगे क्यों लाना जब इस तरह से आप घर पर बहुत ही सस्ते में बना सकते हैं। अब इनको यहाँ पर अलटते पलटते अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इन पर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने देंगे। तो यहाँ पर एक बेच को फ्राई करने में आपको छः मिनट लग जाएंगे। तो इन पर अच्छा सा कलर आ चुका है, इनको निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे को फ्राई कर लेंगे। और इन गरम गरम में जो हमने मसाला बनाया था उस मसाले को यहाँ पर थोड़ा स्प्रिंकल कर देंगे इसमें मसाला, और इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसी तरह से हमने सारे ही दाने बनाकर यहाँ पर तैयार कर लिए। इनमें अच्छे से मसाला मिक्स कर दिया है हमने। इस तरह से आप एक बार इनको बना लें, तीन महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। इस तरह से आप इनको tea time snacks ले सकते हैं। तो देख सकते हैं आप काफ़ी क्रिस्पी दाने हमारे बनकर तैयार हुए हैं। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो इस तरह से आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर इनको यहाँ पर रख सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार दाने बनकर तैयार हुए हैं ये। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए थैंक यू सो मच। और इस रेसिपी के रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।